हेलो दोस्तो देखो फैक्स भारत के एक और एपिसोड में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आप सभी ने वो कहावत तो सुनी होगी कि जोडिया उपर वालाई बनाता है लेकिन कई बार वो कई ऐसी अनों की जोडियों को भी बना देता है जो की अन्य लोगों के लिए अविस्वस्णी होती है तो दोस्तो हम अब आपको देखो फैक्स भारत के इस एपिसोड में कुछ ऐसी अनों की अवस्वस्णी जोडियों के बारे में बताने वाले हैं जिने देखकर आप सभी को हसी भी आएगी और ये जोड़िया आपको काफी अजीब भी लगेंगी तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जो हमारे इस चैनल पर नए हैं तो वो इस चैनल को सब्सक्राइब सरूर कर ले दोस्तो वैसे तो हमारे इंडिया में साधी से पहले लड़का लड़की के 36 को मिलाये जाते हैं लेकिन जिन जोड़ियों के बारे में हम आपको बताने वाले हैं इनके बारे में जानकर आप यही सोचेंगे कि अगर प्यार सच्चा हो तो लोग जोड़ियां खुद भी बना सकते हैं तो आईए जानते हैं दुनिया की पाँच अजीव गरीब जोड़ियों के बारे में जो आपको काफी एनोखी लगेंगी दोस्तो आपको यह बार जानकर काफी हैरानी होगी कि एफरिका में कई देश ऐसे हैं जहां का नियम है कि अगर आपके पास पैसा है और आपने पैसे के दम पर किसी लड़की को खरीद लिया है तो आप उससे जितनी बार चाहें उतनी बार साधिक कर सकते हैं यह सुनने में आपको थोड़ा आजीब लग रहा होगा लेकिन यह हकीकत है तब ही तो आप हम आपको जो दिखाने वाले हैं उसे देख कर आपको हसी भी आएगी और आपको यह जोड़ी काफी लगेगी तो मिलिये इन से यह हैं एहमद महुम्मद डोर इनकी उम्र 104 वर्स है दोस्तों इन्होंने पैसे के दमपर 17 वर्स की लड़की से 104 वर्स की उम्र में साधी रचाई जिहां दोस्तों यह हकीकत है अजीब बात तो यह है कि साफिया अब्दुल्ला उनकी छटवी बी भी है यानि दोस्तों साफिया से साधी करने से पहले इनकी पांच वीबिया रह चुकी है दोस्तों यह समझपाना काफी मुस्किल है कि यह लोग आखिर चाहते क्या है आखिर कैसे कोई 104 वर्स के उम्र में किसी से साधी कर सकता है कैसे कोई इस उम्र में रंगीन हो सकता है ज तो आपकी इसमे क्या है राय, आप क्या कहना चाहेंगे इस कपल के बारे में आप हमें comment box पर जरूर बताएं और आते हैं नमबर च्यार पर दोस्तो ऐसा कहा जाता है कि प्यार अलग चीज है और साधी अलग चीज कई बार आपने इस तरह की कहानियों को सुना होगा कि लड़कियों को प्यार किसी और से होता है और वो साधी किसी और से कर लेती है याद है आपको अक्षर कुमार की फिल्म धरकन जिसमें प्यार सिल्पा सेटी ने सुनिल सेटी से किया था लेकिन साधी अक्षक कुमार से हुई थी लेकिन दोस्तों पीटर मौरिया पाउल ने इस परेसानी का हल्म खोज निकाला है जियां दोस्तों आपको बताते हैं कि मारिया लड़की का नाम है ये कॉलेज टाइम पर प्यार पीटर से करती थी लेकिन इनके परिबार बालों ने इन पर दबाव डाल कर इनकी साधी पाउल से करवा दी फिर क्या होना था दोस्तों मारिया को ये ख्याल आया कि दोनों को ही अपना बनाया जाए और उन्होंने अपने पती से बात कही क्यों न पीटर को भी अपनी जिन्दगी में सामिल कर लिया जाए और फिर आप देखी सकते हैं कि ये तीनों एक साथ खुसी-खुसी रहते हैं इस रिष्टे से तीनों को कोई भी परिसानी नहीं है दोस्तों आप सोच सकते हैं कि कभी ऐसा रिष्टा भी बनाया जा सकता है आपको क्या लगता है आप हमें कॉमेंट बॉक्स पर जरूर बताईएगा आपके जवाब का इंतजार रहेगा हमें सो आते हैं दोस्तों नम्मर तीन पर दोस्तों क्या आप यकीन कर सकते हैं कि क्या एक 8 वर्स का लड़का 61 वर्स की महिला से साधी कर सकता है नहीं नहीं दोस्तों मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ मैं आप से पूश रहा हूँ क्योंकि जो मैं कह रहा हूँ वो बिलकुल हकीकत है ये कहानी है अफरीका के कॉंगो देश की दोस्तो ये एक तरह का इस देश का रिवाज है जिसके तहट कोई भी औरत किसी के भी साथिक कर सकती है दोस्तो ये 61 वर्स की और और ये 8 वर्स का बच्चा इन महिला ने इस बच्चे को अपना नया पती स्विकारा है इन्होंने समाज के सामने अपने पहले पती के सामने और साथ ही अपने बच्चों के सामने अपने नया 8 साल के पती से रिष्टा बनाया है दोस्तो अगर जब भी इस तरह की घटना के बारे में सुनने को मिलता है और समाज के इस तरह के नियमों को जानने को मिलता है तो आमें कापी हसी आती है बैसे दोस्तो आप किस सहर से हैं यानि कि किस सहर में आप हमारा वीडियो देख रहे हैं आप अपने देश का नाम ज़रूर हमें कमेंट बॉक्स पर बताएगा सुआते हैं दोस्तो नम्मर 2 पर दोस्तो आपको याद होगी करीना कपूर की फिल्म जब भी में टाई थी उस फिल्म में करीना कपूर एक डायलोग बार बार बोला करती थी मैं अपनी फेबरेट हूं दोस्तो यह जो कहानी हम आपको बताने बाले हैं इसको जानकर आपको यही लगेगा कि अगर खुद को प्यार करने का record किसी के नाम होना चाहिए तो वो इन ही वेक्ति के नाम होना चाहिए इनका नाम ली है इन्होंने अपने आपसे ही साधी कह ली दोस्तो ये हकीकत है ये पूरुस है और इन्होंने अपनी एक फोटो सारी पहने हुए खिचवाई और उससे साधी लाचाली जी हाँ दोस्तो ये बनावटी कहानी नहीं है दरसल ये एक हकीकत है और इनकी साधी में लगवग सौसे भी जादा लोग आये थे दोस्तो आप सोच सकते हैं कि कोई वेक्ति ऐसा भी कर सकता है कि वो खुष से ही साधी रचाले खुष से प्यार करने वाली बात तो मानी जा सकती है कि कही लोग सिंगल रहना पसंद करते हैं और किसी के साथ रिलेशन्शिप नहीं जोडते खुष से प्यार करने वाली बात यहां मानी जा सकती है लेकिन खुछ से साधी करने वाली बात ये काफी अजीब लगती है और काफी हसी भी आती है तो आईए आते हैं नम्मर एक पर दोस्तो इस कहारी को सुन कर यकीनन आपकी आखें भराएंगी आप यकीन कर सकते हैं एक लड़की है जिसकी उम्र महज 9 वर्स है और वो कैंसर जैसी बड़ी बिमारी से जूज रही है लेकिन इसकी बचपन से ही एक अनूखी खुआइस है वो एक दुलहन की तरह सस्वर कर साधी करना चाहती थी इस बच्ची के बचपन का सपना साधी करना ही था इसे जब डॉक्टर ने कहा कि अब आपके पास काफी कम वक्त बचा है तो इस लड़की खेस अपने को पूरा करने के लिए इसके माता पिता इसकी साधी करवानी के लिए जुट गए और वो किसी भी हाल में इसकी साधी करवाना चाहते थे क्योंकि उनकी बेटी की आखरी इच्छा यही थी कि वो साधी कर सके दोस्तो उसी हॉस्पिटल में जौस क्रिक्स नाम का एक लड़का था वो भी कैंसर जैसी विमारी से ग्रसित था उस लड़की के माता पिता ने उसकी साधी इस लड़के से करवाना सही समझा और खुसी खुसी दोनों की साधी करवा दी और साधी के महज 9 दिन बाद ही जाइला कौपर की मौत हो गई ये कहानी इतनी मार मिखें कि ये लोगों की आखों में पानी ले आए तो दोस्तो आपको कैसे लगे ये दुनिया के 5 अनोखे कपल्स आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताईएगा और हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करियेगा और दोस्तों के साथ सेयर भी करियेगा दोस्तों और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा और मिलते हैं हम आपसे अगले ऐसे ही वीडियो के साथ तब तक के लिए गुडबाई और टेक क्यार